हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अभिषेक सिंह। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ghatna chakra UPSSSC PET book की, जिसमें ऑलरेडी हमने एंशियंट और मिडिवल इंडिया डिस्कस कर लिया था। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मॉडर्न इंडिया की, ठीक है, आधुनिक भारत का इतिहास। सबसे पहले टॉपिक दिया रखा है इसमें ब्रिटिश राज्य का अभ्युदय एवं प्रथम स्वतंत्रता संग्राम। क्वेश्चन नंबर वन, दक्षिण भारत के किस राजा ने 1741 ईस्वी में कोलाचेल की लड़ाई में डच इंडिया कंपनी को परास्त किया था? तो यह है मार्तंड वर्मा। इनके बारे में और थोड़ा जान लेते हैं। कोलाचेल का युद्ध 1741 ईस्वी में राजा मार्तंड वर्मा तथा डच ईस्ट इंडिया कंपनी के मध्य हुआ, जिसमें त्रावणकोर की सेना ने डच सेना को परास्त कर दिया था। डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1602 ईस्वी में हुई थी और डचों का भारत में अंतिम रूप से पतन 1759 ईस्वी में अंग्रेजों एवं डचों के मध्य हुए बेदरा युद्ध से हुआ था। ठीक है, next question number two, Vasco da Gama किस वर्ष कालीकट में उतरा था? चौदह सौ अट्ठानवे में। बहुत बार आया है UPPCS वगैरह में ये क्वेश्चन। पुर्तगाली नाविक वास्को डी गामा 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे को मालाबार के कालीकट केरल के तट पर पहुंचा। वहां के शासक जमोरिन ने उसका स्वागत किया। क्वेश्चन नंबर तीन, वास्को डी गामा एक पुर्तगाली अन्वेषक ने चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में आ, वर्ष में भारत के समुद्री मार्ग की खोज की थी। ठीक है, फिर से वही क्वेश्चन रिपीट हुआ। सिराज उद-दौला किस युद्ध में अंग्रेजों से पराजित हुआ था? तो प्लासी के युद्ध में इनको हराया गया था। ठीक है, साजिश करके। प्लासी का युद्ध 23 जून 1757 को, ठीक है, सत्रह सौ सत्तावन को अंग्रेज सेनापति रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला सिराजुद्दौला के बीच हुआ। इस युद्ध में सिराजुद्दौला का सेनापति मीर जाफर था। इस युद्ध में मीर जाफर की धोखाधड़ी के कारण सिराजुद्दौला की हार हुई थी। क्वेश्चन नंबर पाँच, प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? सत्रह सौ सत्तावन। ठीक है, पहले भी मैंने बताया है कि अठारह सौ सत्तावन में आई क्रांति हुई थी, आज़ादी की पहली क्रांति, तो उससे सौ साल पहले प्लासी का युद्ध हुआ था। याद करने के लिए ये याद किया जा सकता है ऐसे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्लासी की लड़ाई अंग्रेज और किसके बीच लड़ी गई थी? तो प्लासी का युद्ध हमने अभी देखा अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के बीच में हुआ था। फिर से क्वेश्चन रिपीट हुआ। क्वेश्चन नंबर सात, इनमें से किस लड़ाई में अंग्रेजों ने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को हराया था? तो सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी की लड़ाई हुई थी जिसमें अंग्रेजों ने जीत लिया। ठीक है, सिराजुद्दौला जिसमें हार गया था। फिर से क्वेश्चन रिपीट हुआ, आप देख लो कितनी बार रिपीट हो रहा है question same. Question number eight, Buxar के युद्ध के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी मुगल सम्राट को प्रतिवर्ष 26 लाख रुपए एक तरीके से पेंशन देता था। कौन? ईस्ट इंडिया कंपनी। किसको? मुगल सम्राट को। ठीक है, बक्सर के युद्ध के बाद अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में क्लाइव ने मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय से इलाहाबाद की संधि की, ठीक है, ये याद करने वाला फैक्ट है। कौन सी संधि हुई थी? इलाहाबाद की संधि हुई थी, जिसके अनुसार मुगल बादशाह ने बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी कंपनी को सौंप दी थी, ठीक है। कहाँ कहाँ की? बंगाल की, बिहार की और उड़ीसा की जो दीवानी थी वो किसको दे दी? कंपनी को सौंप दी। आगे बढ़ते हैं और नंबर टू पॉइंट क्या है? कंपनी ने अवध के नवाब से कड़ा और मानिकपुर छीनकर मुगल सम्राट को दे दिया। कंपनी ने मुगल बादशाह को प्रतिवर्ष मतलब वार्षिक 26 लाख रुपए देना स्वीकार किया। नजमुद्दौला को बंगाल का नवाब स्वीकार कर लिया गया। क्वेश्चन नंबर नौ, बक्सर के युद्ध के बाद अवध के नवाब ने बंगाल और कड़ा को मुगल सम्राट को सौंप दिया, जो ब्रिटिश सैनिकों के संरक्षण के अंतर्गत आता था, ठीक है। ये क्वेश्चन हमने ऊपर भी देख लिया, फिर से क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए एक्सप्लेनेशन पढ़ना बहुत ज़रूरी है इस बुक में, ठीक है। एक्सप्लेनेशन से अगला क्वेश्चन बनेगा। वर्ष 1612 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी के जहाज़ों ने ईस्ट इंडिया कंपनी के जहाज़ों ने सूरत के पास स्थित स्वाली एस्चुरी, ठीक है, स्वाली एस्चुरी में पुर्तगालियों को पराजित किया था। 1612 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी के जहाज़ों ने सूरत के निकट स्वाली के समुद्र तट पर पुर्तगालियों को पराजित किया था। इस युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व थॉमस बेस्ट ने किया था। अंग्रेजों की इस वजह से पुर्तगाली एकाधिकार की निरंतरता भंग हो गई थी। क्वेश्चन नंबर इलेवन, पहली डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना परिचालन किस वर्ष में शुरू किया था? तो 1616 में स्टार्ट किया था। पहली डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना परिचालन वर्ष 1616 में किया था। इन्होंने वर्ष 1616 में अपनी फैक्ट्री सूरत में स्थापित की थी। क्वेश्चन नंबर बारह, श्रीरंगपट्टनम का ऐतिहासिक शहर जिसे टीपू सुल्तान और उसके पिता हैदर अली की कब्रों का घर माना जाता है, वह निम्नलिखित किस शहर से लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है? तो अब सबको पता है टीपू सुल्तान और हैदर अली का संबंध किससे है? मैसूर से, ठीक है, तो ये मैसूर में है। आगे बढ़ते हैं। कर्नाटक का ऐतिहासिक शहर श्रीरंगपट्टनम मैसूर से लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ पर हैदर अली और उनके पुत्र टीपू सुल्तान का शासन था। क्वेश्चन नंबर तेरह, ब्रिटिश शासन को भारत से उखाड़ फेंकने के लिए इनमें से किसने फ्रांसीसियों की मदद मांगी थी? तो टीपू सुल्तान ने मदद मांगी थी फ्रांसीसियों की, ताकि वो ब्रिटिश शासन को भारत से उखाड़ फेंकें। तो इसके बारे में और पढ़ लेते हैं। ब्रिटिश शासन को भारत से उखाड़ फेंकने के लिए टीपू सुल्तान ने फ्रांसीसियों से मदद मांगी थी। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध 1799 में उनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है, लास्ट जो युद्ध था उसमें मार दिए गए थे। टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? मैसूर का।
इजी है, अब पढ़ेंगे नहीं बार बार। श्रीरंगपट्टनम की लड़ाई में अंग्रेजों ने किसे पराजित किया? टीपू सुल्तान को। ठीक है, चौथा अभी हमने ऊपर देखा था, श्रीरंगपट्टनम के युद्ध में अंग्रेजों ने सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में टीपू सुल्तान को हराया था। इस चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान पूर्णतः पराजित हुआ, उसकी मृत्यु हो गई। मैसूर पर ईस्ट इंडिया कंपनी का अधिकार हो गया। किस वर्ष में ईस्ट इंडिया कंपनी ने रणजीत सिंह के साथ अमृतसर की पहली संधि पर हस्ताक्षर किया था? तो 1809 ईस्वी में अमृतसर की संधि हुई थी। किसके बीच में? रणजीत सिंह और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में। आगे बढ़ते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी तथा रणजीत सिंह के मध्य 1809 ईस्वी में अमृतसर की प्रथम संधि हुई थी, जिसकी मध्यस्थता चार्ल्स मैटकॉफ ने की थी। यह संधि लॉर्ड लॉर्ड मिंटो प्रथम के शासनकाल में हुई थी। बम्बई, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, बम्बई, बॉम्बे अब छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल से थाने तक भारत में पहली यात्री ट्रेन किस वर्ष चली थी? तो यह 1853 में चली थी। ठीक है, भारत में रेल निर्माण की दिशा में प्रथम प्रयास ब्रिटिश गवर्नर लॉर्ड डलहौजी के द्वारा किया गया था। प्रथम यात्री ट्रेन 1853 ईस्वी में बम्बई से थाने के बीच में चलाई गई थी। ठीक, क्वेश्चन नंबर 18, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग। ठीक, लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे, 1774 से 1785 तक थे। इनके शासनकाल में ब्रिटिश संसद द्वारा रेगुलेटिंग एक्ट 1773 और पिट्स इंडिया एक्ट 1784 पारित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 19, भारत के governor general Lord William Bentinck ने सती प्रथा को समाप्त करने हेतु वर्ष अठारह सौ उनतीस ईस्वी में कानून पारित किया था। ठीक है, भारत के governor general Lord William Bentinck ने सती प्रथा को समाप्त करने के लिए वर्ष अठारह सौ उनतीस में एक कानून पारित किया था। क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में से कौन सा दूसरा प्रांत था जिसने सहायक संधि को स्वीकार किया था? तो दूसरा प्रांत पूछ रहा है यहाँ पे जिसने सहायक संधि को स्वीकार किया, वो था मैसूर। भारतीय राज्यों को अंग्रेजी राजनीतिक परिधि में लाने के लिए लॉर्ड वेलेजली ने सहायक संधि प्रणाली का प्रयोग किया। सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला राज्य कौन था? हैदराबाद। ठीक है, दूसरा मैसूर, फिर तंजौर, अवध, पेशवा, बरार के भोसले, सिंधिया, जोधपुर, जयपुर, मच्छेदी, बूंदी तथा भरतपुर। इस तरह से क्रम याद रखना है हमें, कम से कम तीन तो याद ही करना। पहला कौन था? हैदराबाद, दूसरा मैसूर, तीसरा तंजौर और चौथा अवध। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
सिविल सेवा किसके शासनकाल में प्रारंभ की गई थी? तो सिविल सेवा लॉर्ड कॉर्नवालिस के टाइम में स्टार्ट की गई थी। भारत में सिविल सेवा लॉर्ड कॉर्नवालिस सेवनटीन एटी सिक्स से नाइन सेवनटीन नाइन्टी थ्री ईस्वी एवं जुलाई अक्टूबर 1805 में इन्होंने यहाँ पर शासन किया, ठीक है, के शासनकाल में प्रारंभ की गई थी। लॉर्ड कॉर्नवालिस को भारत में सिविल सेवा का जनक कहा जाता है। उसने कॉर्नवालिस संहिता प्रस्तुत किया जो कि शक्तियों के पृथक्करण पर आधारित थी। इसने कर तथा न्याय प्रशासन को पृथक कर दिया। कॉर्नवालिस ने पुलिस, कर तथा व्यापार क्षेत्र में अनेक सुधार किए। प्रशासन में कार्यकुशलता के लिए उसने अधिकारियों के घूस, उपहार तथा निजी व्यापार पर पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया। क्वेश्चन नंबर 22, ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलय हुआ था 1856 में, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन से जस्ट एक साल पहले ज़बरदस्ती अवध को इन्होंने मिला लिया था, इसीलिए यहाँ पे क्रांति भी हुई थी, उसका एक रीज़न भी है, ठीक है। ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलय कब हुआ? वर्ष 1856 में। ब्रिटिश साम्राज्य में अवध, अवध का विलय 1856 ईस्वी में हुआ था। लॉर्ड डलहौजी ने आउट्रम की रिपोर्ट के आधार पर कुशासन का आरोप लगाकर, मतलब ज़बरदस्ती के इन्होंने अपना एक वो बनाया कि तुम कुशासन का आरोप लगाया और अवध को ब्रिटिश शासन में मिला लिया, साम्राज्य में मिला लिया। उस समय अवध का नवाब कौन था? वाजिद अली शाह था, ठीक है, ये भी याद करने वाला फैक्ट है। लॉर्ड डलहौजी ने अवध को कब कब्जे में लिया? 1856 में। क्वेश्चन नंबर 24, जनवरी 1856 में लॉर्ड कैनिंग इलाहाबाद चले गए और दिल्ली डिवीज़न को छोड़कर उत्तरी पश्चिमी प्रांत का गठन किया, ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 25, भारत में किस गवर्नर जनरल को स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है? तो लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। बहुत बार ये पीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया है, आईएएस में भी ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ठीक है। भारत में किस गवर्नर जनरल को स्थानीय स्वशासन का पिता बोला जाता है? लॉर्ड रिपन को। लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में प्रस्तुत स्थानीय स्वशासन प्रस्ताव 1882 ईस्वी से भारत में आधुनिक स्थानीय स्वशासन का प्रारंभ माना जाता है। लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है। इन्होंने प्रांतीय सरकार को, सरकारों को आज्ञा दी कि वे प्रांतीय तथा स्थानीय नागरिक वित्तीय सा, साधनों का एक सर्वेक्षण करें, जिससे यह निश्चित किया जा सके कि किन किन मदों में आम व्यय स्थानीय प्रशासन के सुपुर्द किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 26, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856, जिसे अधिनियम 15 1856 भी कहा जाता है, 26 जुलाई 1856 को लागू हुआ, जिसे लॉर्ड कैनिंग द्वारा पारित किया गया था, ठीक है।
विधवा पुनर्विवाह की स्थिति में सुधार लाने के लिए ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने अथक प्रयत्न किया। 1855 में विद्यासागर ने ब्रिटिश सरकार से विधवा पुनर्विवाह पर कानून बनाने का अनुरोध किया, जिसके परिणाम स्वरूप 26 जुलाई 1856 को हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856 लागू किया गया था, जिसे लॉर्ड कैनिंग द्वारा पराजित किया गया था। इस अधिनियम के द्वारा विधवा विवाह को वैध करार देते हुए इनसे पैदा होने वाले बच्चों को वैध माना गया। क्वेश्चन नंबर 27, बंगाल का विभाजन 1905 ईस्वी में हुआ था। तो क्वेश्चन पूछा गया कि बंगाल का विभाजन 1905 ब्रिटिश वायसराय किसने कराया था? कर्जन के द्वारा किया गया था। बंगाल का विभाजन 1905 ब्रिटिश वायसराय लॉर्ड कर्जन के द्वारा भारतीय राष्ट्रवाद पर किया गया एक प्रच्छन्न प्रहार था। अंग्रेज सरकार ने बंगाल विभाजन का कारण इसे बड़े प्रांत होने से प्रशासन में आने वाली असुविधा को बताया। ठीक है कि बहुत बड़ा प्रांत है, हम उसको मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए हम तोड़ दे रहे हैं इसको, लेकिन रीज़न कुछ और था। 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा हुई। 16 अक्टूबर 1905 को यह योजना प्रभावी हुई। 16 अक्टूबर 1905 को समूचे बंगाल में शोक दिवस के रूप में मनाया गया। लोगों ने उपवास रखा, वंदे मातरम का गीत गाया और एक दूसरे को राखी बांधी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वर्ष 1905 में बंगाल के विभाजन के दौरान भारत के वायसराय कौन था? लॉर्ड कर्जन था। 1909 में ब्रिटिश सरकार ने भारत में सर, आ, सरकार की संरचना में कुछ सुधारों की घोषणा करी, जिन्हें मार्ले मिंटो सुधार के रूप में जाना जाता है। तो 1909 के जो सुधार थे उनको बोला जाता है मार्ले मिंटो सुधार। ठीक है, लॉर्ड कर्जन के स्थान पर वर्ष 1905 में लॉर्ड मिंटो को भारत का वायसराय नियुक्त किया गया था तथा जॉन मार्ले को भारत सचिव। ब्रिटिश संसद द्वारा पारित संवैधानिक सुधार, जिन्हें औपचारिक रूप से भारतीय परिषद अधिनियम 1909 कहा गया, सामान्यतया मार्ले मिंटो सुधार के नाम से जाना जाता है। Question number thirty, John Morley द्वारा तैयार किया गया मार्ले मिंटो सुधार निम्नलिखित में से किस वर्ष में अधिनियमित किया गया था? तो अभी हमने ऊपर देखा 1909 में। किसने बंगाल में स्थायी उपनिवेश की शुरुआत की? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। स्थायी उपनिवेश या स्थायी बंदोबस्त, जिसको हम इंग्लिश में परमानेंट सेटलमेंट बोलते हैं, तो परमानेंट सेटलमेंट को लॉर्ड कॉर्नवालिस ने प्रारंभ किया। यह भूकर व्यवस्था 1793 ईस्वी में स्थायी कर दी गई। इस व्यवस्था में जमीन का मालिकाना हक जमींदारों को प्रदान किया गया। क्वेश्चन नंबर 32, निम्नलिखित में से कौन सी प्रणाली भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान भूमि राजस्व प्रणाली से संबंधित नहीं थी? जमींदारी थी, महालवाड़ी ये भी थी, दस्तक दस्तक नहीं था, लेकिन रैयतवाड़ी भी थी। भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान भूमि राजस्व की मुख्यतः तीन प्रणालियाँ प्रचलित थीं। पहली, स्थायी भूमि बंदोबस्त या जमींदारी प्रथा, दूसरी रैयतवाड़ी व्यवस्था और तीसरी महालवाड़ी बंदोबस्त। दस्तक भू राजस्व की प्रणाली न होकर बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा जारी एक परिपत्र था जो कंपनी के अभिकर्ताओं को दिया जाता था ताकि वे प्रांत के अंदर बिना चुंगी दिए व्यापार कर सकेंगे। ठीक है, बहुत फ्रॉड हुआ था इसमें भी। पहला क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, महालवाड़ी प्रणाली कहाँ लागू की गई थी? तो यूपी का जो एरिया है वहाँ पे महालवाड़ी प्रणाली लागू की गई थी। इसके बारे में जान लेते हैं। महालवाड़ी प्रणाली उत्तर प्रदेश, मध्य प्रांत तथा पंजाब में कुछ परिवर्तनों के साथ लागू की गई। इसके अंतर्गत ब्रिटिश भारत के कुल भू क्षेत्र का 30% हिस्सा शामिल था। ठीक है, महालवाड़ी 30% एरिया में था। इसमें भू राजस्व व्यवस्था कृषक के स्थान पर प्रत्येक ग्राम या महाल के साथ स्थापित की जानी थी। Question number thirty four, Lord Dalhousie की विलय नीति का प्रथम शिकार निम्नलिखित में से कौन हुआ? सतारा। बहुत बार पूछा गया, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड डलहौजी ने व्यपगत के सिद्धांत, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स या विलय नीति का आरंभ किया। इस सिद्धांत के अंतर्गत उसने निम्नलिखित प्रदेशों का क्रमशः अंग्रेजी साम्राज्य में विलय किया। सबसे पहले सतारा को, दूसरे नंबर पे सतारा को कब किया? 1848 में। इसमें तो हमें डेट भी याद करनी पड़ेगी। 1848 में सतारा को इसने अंग्रेज साम्राज्य में मिला लिया। इसके बाद जैतपुर एवं संभलपुर, बघाट, उदयपुर, झांसी, नागपुर, करौली। इस प्रकार डलहौजी की विलय नीति का प्रथम शिकार कौन था? सतारा हुआ। इनमें से कौन हड़प नीति का कट्टर समर्थक था? तो लॉर्ड डलहौजी उसी ने लेके आया था। समर्थक क्या कहना चाहिए, जनक बोलना चाहिए। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी से पूर्व भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है, मार्च 1947 में लॉर्ड माउंटबेटन ने भारत के गवर्नर जनरल पद के लिए शपथ ग्रहण किया। उन्हें सत्ता के हस्तांतरण के साथ यथासंभव भारत को संयुक्त रखने की विशेष हिदायत के साथ भेजा गया था। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी से पूर्व भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटेन थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय एवं अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी थे। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय व अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, हमने ऊपर देख लिया। 1947 में लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा घोषित भारत और पाकिस्तान के लिए सीमा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो सिरिल रेडक्लिफ थे। तो भारत और पाकिस्तान के जो बीच में लाइन है उसको भी तो रेडक्लिफ ही बोलते हैं ना।
वर्ष 1947 में लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा घोषित भारत और पाकिस्तान के लिए सीमा आयोग के अध्यक्ष सिरिल रेडक्लिफ थे। भारत और पाकिस्तान के मध्य रेडक्लिफ रेखा का संबंध इन्हीं से है। क्वेश्चन नंबर 39, अंग्रेजों के खिलाफ भारतीय सैनिकों द्वारा बड़े पैमाने पर विद्रोह वेल्लोर विद्रोह किस वर्ष हुआ था? तो इसको 1806 में हुआ था। जॉर्ज बार्लो 1805 से 1807 के शासनकाल में भारतीय सैनिकों द्वारा पह, पहला बड़े पैमाने पर वेल्लोर विद्रोह 1806 ईस्वी में हुआ था। इसे विद्रोह का मुख्य कारण सिपाहियों को उनके धार्मिक प्रतीक चिन्हों के प्रयोग से रोकना था। क्वेश्चन नंबर 40, मेरठ छावनी में अठारह सौ सत्तावन के सैनिक विद्रोह की शुरुआत कब हुई थी? तो यह 10 मई 1857 से हुई थी। ठीक है, 10 मई अठारह सौ सत्तावन से स्टार्ट हुआ था हमारा सैनिक विद्रोह। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ स्थित छावनी की तीसरी कैवलरी रेजिमेंट के पैदल टुकड़ी ने चर्बी लगे कारतूसों के प्रयोग से इनकार करते हुए विद्रोह कर दिया था। क्वेश्चन नंबर 41, 1857 के सिपाही विद्रोह में सिपाहियों को किस कंपनी द्वारा बनाए गए कारतूसों पर आपत्ति थी? एनफील्ड के। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह की घटना का तत्कालिक कारण चर्बी लगे कारतूसों के प्रयोग को माना जाता है। तत्कालीन वायसराय लॉर्ड कैनिंग ने पुरानी और कई दशकों से उपयोग में लाई जा रही ब्राउन बैस बंदूक की जगह नई एनफील्ड राइफल का प्रयोग शुरू करवाया। इस राइफल में कारतूस को लगाने से पूर्व दांत से खींचना पड़ता था। इस बीच यह अफवाह फैली कि कारतूस में गाय और सूअर की चर्बी लगी है। परिणाम स्वरूप हिंदू और मुसलमान दोनों भड़क उठे और अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह की शुरुआत हो गई। सिपाही विद्रोह किस वर्ष हुआ? अठारह सौ सत्तावन में। ठीक है, सबको ही पता, फिर भी पढ़े देने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के नाम से जाना जाता है। इसे सिपाही विद्रोह या सैनिक विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है। यह एक सशस्त्र विद्रोह था। विद्रोह का अंत भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन की समाप्ति तथा पूरे भारत पर ब्रिटिश ताज के प्रत्यक्ष शासन से आरंभ हुआ था। क्वेश्चन नंबर 43, अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता विद्रोह में भाग लेने वाली प्रसिद्ध महिला स्वतंत्रता सेनानी कौन थी? तो बेगम हजरत महल। बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया था। वह वाजिद अली शाह की पत्नी व विरजिस कादिर की माँ थीं। उन्होंने लखनऊ अवध में विद्रोह का नेतृत्व किया था।
अवध के रियासत से उस प्रसिद्ध योद्धा बेगम का नाम क्या है जिन्होंने अठारह सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों के साथ होने वाली लड़ाई में भाग लिया था? तो बेगम हजरत महल हमने ऊपर भी देखा इनके बारे में। क्वेश्चन नंबर 45, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने के लिए अंग्रेजों को सहायता प्रदान नहीं की? तो अवध की बेगम हजरत महल आपने ऊपर ही देखा, इन्होंने तो भाई उनके खिलाफ रिवोल्ट किया था। लेकिन ग्वालियर के जो सिंधिया हैं, हैदराबाद के निज़ाम और भोपाल की सिकंदर बेगम, इन्होंने सबने अंग्रेज़ों की सहायता करी थी। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में लखनऊ से बेगम हजरत महल ने नेतृत्व किया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रमुख कारण ब्रिटिश सरकार की डलहौजी की हड़प नी-, हड़प की नीति, सामाजिक धार्मिक नीतियाँ आदि थीं। इस विद्रोह का प्रतीक चिन्ह कमल का फूल व चपाती थी, रोटी थी। ठीक है, इस विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग था। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अठारह सौ सत्तावन के जब विद्रोह हुआ था तो उस वक्त भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था। ये भी ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। 46, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रसिद्ध नेताओं में से एक तांत्या टोपे को अंग्रेजों ने 1859 में शिवपुरी में फांसी दी थी। ठीक है, तांत्या टोपे का वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंगन था। ग्वालियर खो देने के पश्चात तांत्या टोपे ने सागर एवं नर्मदा क्षेत्र तथा खानदेश एवं राजस्थान क्षेत्र में सफलतापूर्वक गुरिल्ला युद्ध का संचालन किया। एक वर्ष तक अंग्रेजी सेनाएं इन्हें पकड़ने में नाकाम रहीं। अंततः उनके एक विश्वसनीय मित्र मान सिंह के विश्वासघात के कारण पकड़े गए तथा 18 अप्रैल 1859 को शिवपुरी के किले में उन्हें फांसी दे दी गई थी। क्वेश्चन नंबर 47, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर के नेता कौन थे? नाना साहब। ठीक है, जैसे मैं तो कानपुर में ही हूँ तो बिठूर में इनका बहुत अच्छा म्यूजियम वगैरह बना रखा है। अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति हुई थी उसके बारे में काफ़ी कुछ उसमें इंफॉर्मेशन है। कानपुर में नाना साहेब ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख केंद्र एवं उनके नेतृत्वकर्ता। दिल्ली में नेतृत्वकर्ता कौन थे? जनरल वक्त खां। लखनऊ में बेगम हजरत महल हमने पहले भी देखा। ग्वालियर में तांत्या टोपे, बिहार में कुंवर जगदीश सिंह और झांसी में रानी लक्ष्मीबाई। निम्नलिखित में कौन अवध के कृषक आंदोलन का नेता था? बाबा रामचंद्र। अवध के कृषक आंदोलन का नेतृत्व बाबा रामचंद्र ने किया था, जो नाई धोबी सामाजिक बायकॉट का एक स्वरूप था। यह आंदोलन किसानों द्वारा uttar pradesh के प्रतापगढ़ जिले से चलाया गया था। अब है नया टॉपिक, ब्रिटिश राज का सामाजिक आर्थिक प्रभाव। क्वेश्चन नंबर 1, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का गठन किसकी सिफारिश पर किया गया था? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन आयोग की सिफारिश पर हमारा ये विश्वविद्यालय अनुदान आयोग बना था। ठीक है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के गठन की सिफारिश डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन आयोग द्वारा की गई थी। नवंबर 1956 में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग एक सांविधिक मतलब स्टैट्यूटरी निकाय बन गया। क्वेश्चन नंबर टू, हंटर आयोग ने किसके विकास पर अधिक बल दिया? प्राथमिक शिक्षा। 1854 के वुड डिस्पैच के पश्चात शिक्षा के क्षेत्र में हुई प्रगति की समीक्षा करने के लिए 1882 ईस्वी में डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग नियुक्त किया गया। यह आयोग प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा की समीक्षा तक सीमित था। इस आयोग की रिपोर्ट में प्राथमिक शिक्षा के सुधार एवं विकास पर जोर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर तीन, 1881 में केसरी अखबार की स्थापना किसने की थी? बाल गंगाधर तिलक ने करी थी। ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से स्वतंत्र सम, आ, समाज पत्र या पत्रिका के संस्थापक कौन थे? स्वतंत्र मोतीलाल नेहरू जी का समाचार पत्र था। ठीक है, स्वतंत्र इंडिपेंडेंट समाचार पत्र पत्रिका के संस्थापक मोतीलाल नेहरू थे। इन्होंने इसका संपादन वर्ष 1919 में अंग्रेजी भाषा में किया था। भारत में वंदे मातरम पत्रिका की स्थापना किन्होंने की थी? अरविंद घोष ने करी थी। ठीक है, वेदों की ओर चलो नारा किसने दिया? सबको पता है, दयानंद सरस्वती जी ने यह नारा दिया था। वेदों की ओर लौटो का नारा स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था। उनका जन्म 1824 ईस्वी में गुजरात के मोरबी नामक गांव में हुआ था। इनके बचपन का नाम मूल शंकर था। इन्होंने अठारह सौ अठारह सौ पचहत्तर में आर्य समाज की स्थापना बम्बई मुंबई में की थी। इनकी पुस्तक का नाम है सत्यार्थ प्रकाश। इस बॉक्स में जो कुछ भी लिखा है बहुत इंपॉर्टेंट है, सब कुछ इंपॉर्टेंट। ठीक है, 1875 में आर्य समाज की स्थापना कहाँ? मुंबई, ये भी पूछा जा चुका है। पुस्तक का नाम सत्यार्थ प्रकाश, ये भी पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस शहर में पहली बार अठारह सौ सत्तावन में आर्य समाज की स्थापना की? बॉम्बे, अब जिस जिसको अब मुंबई बोलते हैं। ठीक है, आ गया देखिए। आर्य समाज की स्थापना किसने की? स्वामी दयानंद सरस्वती ने की। निम्न में से कौन से युग्म सही ढंग से मेल नहीं खाते हैं? पुराने पत्रों का एक समूह जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है। समय का संक्षिप्त इतिहास, ठीक है, अल्बर्ट आइंस्टीन ने नहीं लिखा है, ये किसने लिखा है? अब देखिए ट्रांसलेशन बहुत गंदा हुआ है इस क्वेश्चन में, हिंदी ट्रांसलेशन बहुत बहुत गंदा है। इसको आप ओरिजिनल देखिए तो क्या है, a bunch of old letters, ये जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है। A brief history of time Stephen Hawkings ने लिखा है, लेकिन जब इसका हिंदी ट्रांसलेशन है वह समय का संक्षिप्त इतिहास, तब मतलब क्वेश्चन करने में थोड़ी दिक्कत हो सकती है। ठीक है, तो a brief history of time किसने लिखा है? स्टीफन हॉकिंग्स ने लिखा है। बाकी देख ले लेते हैं। A midsummer night's dream William Shakespeare ने लिखा है और राजनीतिक अर्थव्यवस्था की आलोचना में योगदान दिया है किसने? कार्ल मार्क्स ने दिया है। आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे दे रखा है जैसे a contribution to the critique of political economy किसने लिखा है? कार्ल मार्क्स ने लिखा है। स्वामी विवेकानंद द्वारा अठारह सौ सत्तानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना हुई थी। ठीक है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने करी? स्वामी विवेकानंद ने। कब? 1897 में। स्वामी विवेकानंद का जन्म 12 जनवरी 1863 को कलकत्ता में हुआ था। इनके बचपन का नाम नरेंद्र नाथ दत्त था। यह दक्षिणेश्वर के स्वामी कहे जाने वाले रामकृष्ण परमहंस जी के शिष्य थे। स्वामी विवेकानंद ने 1897 ईस्वी में रामकृष्ण मिशन की स्थापना करी। क्वेश्चन नंबर 11, रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बेलूर मठ में। बेलूर मठ कहाँ है? हमारा कोलकाता में, ठीक है, बंगाल में स्थित है। तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने वर्ष 1897 में की। वर्ष 1909 में सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम के अंतर्गत इसे विधिवत औपचारिक रूप से पंजीकृत कराया गया। ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये फैक्ट। और रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय कोलकाता के वेलूर, वेलूर में स्थित है। मिशन का नामकरण रामकृष्ण परमहंस के नाम पर हुआ था। बारह क्वेश्चन नंबर 1795 और 1804 के बंगाल विनियमन अधिनियमों ने घोषित किया क्या? कन्या हत्या को अवैध घोषित कर दिया। कन्या शिशुवध की प्रथा मूलतः राजपूतों में तथा उच्च वर्ग के बंगालियों में प्रचलित थी, जो कन्याओं के जन्म लेते ही उन्हें मार डालते थे। भारतीय समाज में प्रचलित इस कुप्रथा को समाप्त करने के उद्देश्य से गवर्नर जनरल जॉन शोर के समय 1795 ईस्वी के बंगाल विनियमन 21 तथा वेलेजली के समय 1804 के बंगाल विनियमन 6 के तहत कन्या शिशु हत्या को अवैध घोषित किया गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 13, 1891 में बी एम मालाबारी के प्रयासों को तब फल मिला जब समिति की सहमति की उम्र अधिनियम को पारित किया गया, जिसके अनुसार 12 वर्ष के कम की बालिका के विवाह पर प्रतिबंध था। ठीक है, इसके बारे में और पढ़ लेते हैं। 1891 ईस्वी में ब्रिटिश सरकार ने बी एम मालाबारी के सहयोग से एज फॉर कंसेंट एक्ट पारित किया, जिसके अनुसार 12 वर्ष से कम आयु की कन्याओं के विवाह पर प्रतिबंध लगा दिया गया। बाल गंगाधर तिलक ने इस एक्ट का विरोध करते हुए इसे भारतीय सामाजिक मामलों में विदेशी हस्तक्षेप माना। क्वेश्चन नंबर 14, 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी। 1828 ईस्वी में राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज के नाम से एक नए समाज की स्थापना की, जिसे आगे चलकर ब्रह्म समाज के नाम से जाना जाता है। ब्रह्म सभा, सॉरी, पहले ब्रह्म सभा का उन्होंने समाज बनाया, फिर इसके बाद इसको ब्रह्म समाज कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर 15, मुक्त भारत समाज की स्थापना किसने करी थी? वीर सावरकर। ठीक है, ट्रांसलेशन फिर से अजीब सा हो गया इसमें। मुक्त भारत समाज या जिसको हम बोलते हैं फ्री इंडिया सोसाइटी, तो फ्री इंडिया सोसाइटी की स्थापना विनायक दामोदर सावरकर ने इतालवी राष्ट्रवादी यूसेप मेजिनी के विचारों के आधार पर की थी। सावरकर ने लंदन प्रवास के दौरान इस संस्था की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर 16, अब मैचिंग दे रखा है, ब्रह्म समाज सबको पता है, राम मोहन रॉय ने करा था स्थापना, रामकृष्ण मिशन स्वामी विवेकानंद, आर्य समाज दयानंद सरस्वती और सद शोधक समाज सबको पता है ज्योतिबा राव फुले ने करी थी। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, ब्रिटिश शासन के आगमन से पहले भारत की स्वतंत्र अर्थव्यवस्था थी। उस समय निम्नलिखित में से कौन सा प्रमुख व्यवसाय नहीं था? कृषि था, हस्तशिल्प था, निर्माण था, लेकिन पर्यटन नहीं था। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, कुछ भारतीय अर्थशास्त्री ब्रिटिश शासन के दौरान भारत की राष्ट्रीय आय का मूल्यांकन करने का प्रयास करते थे। निम्नलिखित में से कौन अर्थशास्त्री नहीं है? तो दादा भाई नौरोजी इन्होंने करा था, वी के आर वी राव इन्होंने भी किया था, आर सी देसाई इन्होंने भी किया था, और प्रशांत चंद्र महालनोबिस। अब ये तो देखिए हमारे आज़ादी के बाद आए थे, तो उससे पुराने, तो ये ऑप्शन में एक आंसर देखा जाए इस क्वेश्चन का तो डी हो जाएगा। प्रशांत चंद्र महालनोबिस भारत के एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक एवं सांख्यिकीविद थे। इन्होंने भारत के द्वितीय पंचवर्षीय योजना के मसौदे को तैयार करने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया था। दादा भाई नौरोजी, वी के आर वी राव और आर सी देसाई ब्रिटिश कालीन अर्थशास्त्री थे जिन्होंने भारत की राष्ट्रीय आय का मूल्यांकन करने का प्रयास किया था। ठीक है, तो इस तरह से हमारा ये सेक्शन ख़त्म हो गया। जितना भी था मैंने डिस्कस कर दिया, जिसमें कुछ क्वेश्चन आधुनिक भारत का इतिहास, लेकिन ये अभी ख़त्म नहीं हुआ है। अभी इसका चैप्टर नंबर 2 है, वो है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। नेक्स्ट वीडियो में हम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन करेंगे। तो हमारे सिलेबस के 2 टॉपिक हो गए, मतलब 10 मार्क्स का हमने कवर कर लिया। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बात करेंगे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की। तब तक के लिए टेक केयर।